Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि शरीर में खून की कमी होने के क्या-क्या लक्षण होते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, let's go. खून की कमी का पहला लक्षण है हमेशा थकान रहना। थकान आयरन की कमी के एनीमिया का सबसे बड़ा लक्षण है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके शरीर में हीमोग्लोबिन बनाने के लिए पर्याप्त मात्रा में आयरन नहीं होता है और हीमोग्लोबिन के बिना ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा आपके ऊतक और मांसपेशियों तक नहीं पहुंचती है, जिससे आपको हमेशा थकान महसूस होती है। अगला लक्षण है आपका सांस फूलना। हीमोग्लोबिन लाल रक्त कोशिकाओं को शरीर के चारों ओर ऑक्सीजन ले जाने में मदद करता है। जब आपके शरीर में हीमोग्लोबिन का स्तर आयरन की कमी के कारण कम होता है तो आपके शरीर को ऊतकों में ऑक्सीजन की आपूर्ति करने में बहुत ही मुश्किल होती है और जब आपकी मांसपेशियों को ऑक्सीजन नहीं मिलती है तो चलने या किसी अन्य कार्य को करते समय आपको थकान महसूस होती है। खून की कमी का अगला लक्षण है आपका बाल और त्वचा की समस्याएं। सूखी त्वचा, बालों का डैमेज होना और भंगुर नाखून शरीर में आयरन की कमी का एक संकेत है। रक्त में हीमोग्लोबिन की कमी के कारण कोशिकाओं को उपलब्ध कम ऑक्सीजन आपकी त्वचा और बालों को सूखा और डैमेज बना देती है। जब त्वचा और बालों को पर्याप्त पोषक तत्व नहीं मिलता है तो यह शुष्क और कमज़ोर हो जाता है।
अगला है आपका घबराहट। दिल की धड़कन आयरन की कमी वाले एनीमिया का एक और लक्षण हो सकता है। रक्त में हीमोग्लोबिन के एक निम्न स्तर का मतलब है कि दिल को शरीर के विभिन्न हिस्सों में ऑक्सीजन के परिवहन के लिए अधिक काम करना, इससे अनियमित धड़कन हो सकती है।
अगर आप इसका इलाज नहीं कराते हैं तो आपको दिल की धड़कन यानी दिल का दौरा पड़ सकता है। अगर आपको भी खून की कमी है तो आप अपने खाने में सेलफिश मछली, पालक, कलेजी, लाल मांस, कद्दू के बीज, quinoa, broccoli, tofu, dark chocolate, आयर मछली आदि का सेवन कर अपने खून की कमी को दूर कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब भी करना और कमेंट ज़रूर ज़रूर करना। Thank you, bye bye, love you.